हेलो फ्रेंज तो मैं आप लोग का सेप्टी अब सरूं तो आज हम लोग जानेंगे ग्रेंडर सेप्टी के वरे में और हजाड और कॉंट्रोल के वरे में ठीक है तो सबसे पहले ग्रेंडर से काम करने से पहले हम grinder के सारे parts को check कर लेंगे कि कहीं damage तो नहीं है ठीक है और grinder में जो wheel है उस पे guard होने चाहिए नहीं तो हमारा हाथ कट सकता है या फिर किसी परकार से वो तूट कर हमारे face पे चोट लग सकता है या फिर face कट सकता है और grinder का जो wheel है उसका हम label और MSDS चेक कर लेंगे हम expired उसका चेक करेंगे अगर expired है तो उसे चेंज कर देंगे और उसका size चेक करेंगे size कितना है और कौन सा company का है अच्छे company का होना चाहिए ठीक है तो यह सब हम label और MSDS में चेक करेंगे और कभी भी grinder machine से will RPM ज्यादा होना चाहिए ठीक है और दूसरा हाजाड है inhaling dust and forms तो हम लोग ग्रेंडिंग करेंगे तो उसमें से dust और forms निकलेगा तो यह हमारे फेफरे खड़ाब कर सकते हैं ठीक है तो इन से बचने के लिए हम लोग dust mask का उपियोग करेंगे और करेंगे वहाँ पे आसपास कोई भी जोवलन सिल्प अदार्त नहीं होना चाहिए जैसे diesel, petrol, CNG gas, LPG gas, acetylene gas नहीं तो fire हो सकता है ठीक है और चोटा हाजाड है electric shock तो हम लोग क्रेंडिंग करने से पहले हम अपना cable चेक कर लेंगे कहीं से कटा फटा तो नहीं है नहीं तो electric shock लग सकता है ठीक है और code को भी चेक कर लेंगे वो 3 pin का होना चाहिए एक main face का होता है एक neutral होता है एक grounding होता है ठीक है तो यह सब सारी चीज़े चेक कर लेंगे और उसमें MCB, ELCB, GFCI, RCCB यूज होना चाहिए ताकि किसी को electric shock ना लगे ठीक है और 5000 है noise तो हम लोग grinding करेंगे तो बहुत सारी सोर उतपन होगा ध्वानी उतपन होगा तो यह हमारे कान खाड़ाप कर सकते है ठीक है तो इस इन खतुरों से बचने के लिए हम लोग एर पलग का इस्तिमाल करेंगे और 6000 है muscular skill till तो हम लोग एकी समय से एकी position में हम लोग grinding करेंगे तो हमारा हाथ में दर्द हो सकता है पैन हो सकता है ठीक है और जिंजिनाठ हो सकती है तो यह भी एक बहुत बड़ा खतरा है हमारा हाथ कट सकता है बोड़ी नस खराब हो सकता है ठीक है तो हम लोग 10 से 15 मिनट का ब्रेक ले लेंगे रेस्ट करेंगे ठीक है इससे हमारा health सही रहेगा और grinding करने से पहले PPE पहनना बहुत जोरी होता है ठीक है हम लोग PPE पहनेंगे PPE का फुलपम होता है प्रस्टनल प्रोटेक्टिव एक्विपमेंट जैसे गोगल्स या हमारे आख को डैमेज या फिर इंजूरी होने से बचाती है हेलमेट या हमारे सिर को चोट लगने या फिर फटने से बचाता है लेदर गलप्स या हमारे हाथ को कटने या फिर जलने से बचाता है एर पलग या हमारे कान को बहरा पन होने से बचाता है सेप्टी सूज या हमारे पैर को कटने या फिर जलने या फिर किसी परकार के नूपिले चीज हलने से बचाता है तो ये सब सारे पीपी हम लोग पेहन कर ग्रेंडिंग गड़ेंगे ठीक है तो आशा करता हूँ कि आप लोग समाज रहे होंगे सुरक्षा से काम किजिएगा, सुरक्षा से रहिएगा ठीक है थाइंक्यू